हाय एवरीवन, आइए आज के इस वीडियो में हम कोयला और पेट्रोलियम के उपयोग से पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ता है आज की इस वीडियो में समझते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। ओके, देखिएगा, कोयला और पेट्रोलियम यानी एलपीजी जो होता है आपका, ओके, पेट्रोलियम, कोयला और पेट्रोलियम जैव मात्रा से बनते हैं। ओके, ये जो बनते हैं जैव मात्रा से बनते हैं। ओके, इनमें कार्बन के अतिरिक्त यानी कार्बन के अलावा हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और सल्फर भी मौजूद इसमें होते हैं। ठीक है, जब इसे जलाया जाता है, ओके, तो CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड, H2O यानी कि जल और NO2, okay, यानी नाइट्राइड, ठीक है, तथा SO2 sulphide, SO3 sulphide, ठीक है, आदि गैसें वायुमंडल में मिलती रहती है। ठीक है, अगर सीमित वायु की उपस्थिति में जलाया जाए तो CO2 gas भी CO2 gas भी बनती है। ओके, कब बनती है CO2? यदि हम सीमित वायु की उपस्थिति में, ओके, यानी कि हम फिक्स्ड कर दे कि इतना ही वायु में हमें जलाना है, तब ये C O C O two gas यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी क्या करेगी, बना, बनाती है। ठीक है, सी ओ टू गैस एक ग्रीन हाउस गैस है। Okay, C O two gas क्या है, एक ग्रीन हाउस गैस है। और सी ओ यानी कार्बन मोनोऑक्साइड, सी ओ का मतलब हो जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड। ओके, और सी ओ गैस विषैली है। ओके, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस क्या है, विषैली गैस है। ठीक है, यानी सी ओ गैस विषैली गैस आता है। ओके, अगर इनकी संपूर्ण मात्रा के कार्बन जलाने पर सी ओ टू गैस में परिवर्तित हो गया तो वायुमंडल में सी ओ टू की मात्रा, सी ओ टू की मात्रा अत्यधिक हो जाएगी, जिससे तीव्र वैश्विक उष्मन होने होने की संभावना है। ठीक है, यानी कि ये जो पूरे विश्व में जो है एक क्या बोलते हैं हीट, जो हमारे वातावरण में हीट उत्पन्न हो सकती है, ठीक है, संभावना हो सकती है। अतः इन संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग की आवश्यकता है, इसीलिए इन सभी संसाधनों को हमें सोच समझकर उपयोग करना चाहिए। ठीक है, यही आपका जो है कोयला और पेट्रोलियम के उपयोग के उपयोग से होने वाले पर्यावरण में क्षति है। ओके, तो इसीलिए इसमें अच्छे से डिफाइन किया गया है कि इसका यूज किस तरह करना चाहिए। ओके, तो इस तरह ये रिएक्शन होता है हमारे इस पर्यावरण के साथ। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। ठीक है, तो नया चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही। So thank you.